असलाम आलेकुम प्रेप क्लास आज आपका ये काम आपने कौपी पर करना है ठीक है आपके पास आपकी ऊट्टि की ये वाली कौपी होगी सीए आपने इसका पेज वन निकाल लेना है और उस पर आपने डेट मेंचरने करनी है जिस डेट से आप काम कर रहे होंगे अनुवान लिखना है आपने ठीक है जमात का काम मार्जन लाइन जो करनी है उसके बाद आपने यहां पर देखना है कि आप कैसे यह देखें अलिफ है तो अलिफ लाइन पर लाइन से नीचे नहीं आएगा ठीक है इसी तरह हम अलिफ बनाएंगे और उसके उपर एक मत बना देंगे तो यह अलिफ मत दा हो जाएगा यह बे है बे के नीचे एक नुक्ता है और नुक्ता जो है वो लाइन से नीचे आएगा और बे का यह जो है फेस यह लाइन के उपर आएगा इसी तरह आप देख ले ये ये जीम है और जीम जो है वो लाइन से उसका जो पेट है वो लाइन से नीचे आएगा इसी तरह ये चे है चे का भी पेट लाइन से नीचे आएगा और इस तरह से आपने नुक्ते डालने है हे खाली होता है और हे के उपर एक नुक्ता होता है जो आपने एक नुक्ता डालना है ये डाल है डाल की शकल आप जो है वो गोल बनाएंगे और वो लाइन के उपर आएगा ये डाल है डाल के उपर तोय आती है ये जाल है और तो जाल के उपर एक नुक्ता आजाएगा ये रे हैं रे को जो है वो हम लाइन से थोड़ा नीचे लाते हैं इसके पूरी फैमिली जो खांदान है वो सारा लाइन से नीचे आता है डाल में और उसमें ये ही फरक होता है ठीक है एक तो डाल गोल होता है और लाइन की ऊपर आता है और ये लाइन से नीचे आते हैं और ये गोल नहीं होते हैं अब ये सीन छीन आप देख रहे हैं आपने ख्याल करना है कि ये लाइन से कितना नीचे आएगा और कितना नहीं ठीक है ये आपने इसी तरह इनको भी ला से आप कितना नीचे लेके आएंगे और मीम को भी आपने लाइन में लाइन से कितना नीचे लाना है यह आप देख ले नून आपनी गोल बनाना है और लाइन से इतना नीचे आएगा यह ठीक है तो यह सब आपने लाइन पे कर लेना है और यही काम आप जमात का काम भी होगा और यही काम आपका घर का काम भी होगा means आपने इसको two time अपनी notebook पे कर लेना है Thank you students